नमस्कार दोस्तों, civilsolution में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं इस लट्टू जैसे दिखने वाले चीज़ का। सभी के मन में यह ख्याल ज़रूर होगा कि आखिर इसका यूज़ होता कैसे है, क्योंकि हमने इसे देखा तो है पर इसका यूज़ हमें नहीं पता कि एक्चुअल में इसका यूज़ किस लिए होता है। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें और सारे वीडियोस को एक बार देख के ज़रूर लाइक करें। और चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं ताकि इसका जो यूज़ है वो किस प्रकार होता है हम आगे जाके जानेंगे। तो दोस्तों, आप सभी ने ये चीज़ ज़रूर देखा होगा, चाहे आप अपने घर बनते वक्त देखा होगा या कहीं पे कंस्ट्रक्शन चल रहा होगा कि मिस्त्री इस तरह हाथ में लेके कुछ मेज़रमेंट करते रहता, पर इसमें मेजरिंग टेप तो है नहीं, तो फिर ये करता क्या है? तो चलिए देखते हैं ये करता क्या है। तो आप यहाँ भी देख सकते हैं कि एक मिस्त्री यहाँ पे इसी तरह नाप रहा है। तो जैसा कि ये जो बॉल हैंग कर रहा है लट्टू, ये असल में लट्टू नहीं है, इसे सिविल इंजीनियरिंग में प्लम बॉब कहते हैं और इसका काम है कि ब्रिकवर्क को स्ट्रेट मेज़रमेंट करना। तो ये ब्रिकवर्क वॉल को कैसे स्ट्रेट करेगा देखते हैं। तो आप जो इस लट्टू को देख रहे हैं, असल में ये एक मेटल का बना हुआ बॉल रहता है जो कि वेट में भारी रहता है और ये रस्सी के सहारे लटकाया जाता है और ये बिल्कुल स्ट्रेट रहता है। और जो इसके रस्सी के और दीवार के बीच में यानी ब्रिक के बीच में डिस्टेंस पाँच एम एम का होना चाहिए। तो वीडियो में हम आगे देखते हैं कि कैसे इसे यूज़ किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ब्रिक वर्क हो रहा है और इसे ऊपर से लटकाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि मिस्त्री ने हाथ में कुछ पकड़ा हुआ है जो कि फाइव एम एम का एक स्टिक टाइप का रहता है, जिसे हम होल्डर कहते हैं और इसे जो रस्सी है उसे हम स्ट्रिंग कहते हैं और नीचे वाले को वेट कहते हैं। तो दोनों के बीच का जो गैप है वो पाँच एम एम का है, यानी हर वो ब्रिक के और आपके प्लम बॉब के बीच में पाँच एम एम का गैप होना चाहिए हर स्टेप में, तभी आपका दीवार सही बनेगा, वरना वो वॉल स्ट्रेट। तो पाँच एम एम का गैप हर एक लेयर में इसे मेज़र किया जाता है। तो धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और पसंद आया होगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। धन्यवाद।